Hey guys, this is Manish और आप देख रहे हैं Study Planet आज हम बात करने वाले काफी important topic के बारे में तो अगर आप लोग BA program 6th semester के student हैं तो आपके exam चल रहे होंगे और एक subject है आपके पास understanding globalization तो understanding globalization को जो subject है इसके उपर में बहुत सारी videos बना चुका हूँ तो जिसका link आपको description में मिल जाएगा आप इसकी playlist जाकी check कर सकते हैं जिसमें आपको exam के regardingly बहुत सारे important topics जो आपके exam में questions आएंगे उसके उपर videos आपको मिल जाएंगी तो आज का जो हमारा topic है हम discuss करने वाले है उसका नाम है G77 मतलब group 77 तो group 77 क्या होता है इसके उपर exam में mostly short note अने के chances जाद है तो short note के हिसा आप से topic क हम शुरू करने वाले हैं तो जो जी 77 है बिल्कुल नाम से क्लियर है group 77 तो इड़ वस वन अफ द लार्जस इंटरनेशनल ओगनाजेशेशन वर्ड अंड़ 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 अटे नेशन तो UN के अंडर में काम करता है group 77 का मतलब 77 देश्यों को ए ग्रूप है especially developing countries है दुनिय है कि जिरो ने इसके शुरुवात की जैसे जी 77 की और इड़ वस फांड़ेशन ओन दा 15th जून 1964 बाइद 77 डवलपिंग नेशन और यह जो है जो 77 founding members है उन सभी ने joint declaration of the 77 countries को sign किये जिसके बाद formally शुरुवात हुई जी 77 की और बात करें इसके सबसे पहली मीटिंग की उसके सबसे पहली जो मीटिंग थी जी 77 की इट वास कंडुक्टेड एल अलजियर्स इन 1967 अब बात करते हैं इसके objectives की कि इसका मकसद क्या था बनाने का तो बेसिकली सबस थी तो यहाँ पर जितने भी जो देश नए आजाद होकर आ रहे थे कुछ लोग developing थे कुछ underdevelop थे उन सब ने इसके शुरुवात की थी तो परपस यह था कि cold war को और by polarity को यह लोग कंबेट भी कर लेंगे और साथ-साथ अपने development भी कर लेंगे तो यहीं सेमिसके objectives को समझ सक रखते हैं कि जी 77 ता उसको बनाने का बहुत सिंपल सा परपस था कि जितने भी developing countries हैं उन सब के collective interest को बनाई रखना और इनकी negotiation capabilities को बढ़ाना उसको wider करना और इसके साथ-साथ-साथ जितने भी developing countries हैं उन सभी का जो relations है अच्छे relations को बनाई रखना उसके साथ-साथ economic और technical cooperation कर ना उनका बात करते हैं इसके membership की अगर हम लोग तो इसके जो membership है वो अब करीब 134 countries इसका पार्ट है लेकिन फिर भी इसका नाम नहीं बदला गया इसकी historical importance को देखते हुए इसका नाम आज भी G77 के नाम से जाना जाता है हलाकि इसके अदर आज के डाइम पर 134 members है और बात क इसके presidency की तो उसका chairman कौन है भी तो Pakistan is the current chairman of the G77 groups तो यह G77 के short note के अंदर सबसे पहले हम बात कर रहे थे इसके जो है objectives की हमने बात की इसके introduction की हमने बात की थोड़ी से background की भी हम लोगों ने बात की इसके membership की बात की अब जरूरी है पार्ट है इसका कि cold war के बाद cold war खतम होने के बाद G77 के जो members थे उनके relation में किस तरीके का बदला हुआ या उसके किस drawbacks थे जो सामने निकल कर आई तो इससारे हम discuss करते उससे पहले आपको बता देते कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसमें आपको political science औ सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप लोग हमसे paid courses या फिर paid notes चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें Instagram पर message भी कर सकते हैं तो बात करें अगर post cold war relevance of the G77 तो जब शुरुआत में G77 को बनाया गया था तब तो यह जो countries थी इनके अंदर बहुत positive energy देखने को मि ली बहुत सारे areas थे जहां पर लोगों agreement किये अपने development के लिए बहुत सारे agreement sign भी किये इन सभी member states के बीच में और तब तो बहुत actively लोग काम करते थे लेकिन धीरे धीरे जैसे time emerge होता गया और specially जैसे cold war खतम हुआ उसके बाद इन सभी members के states के बीच में area of disagreement भी इमर्ज होके जाने लेगे अब disagreement बहुत सारे areas पर थे और इसका reason एक बहुत simple सा था कि G77 को जब देशों ने शुरुआत की थी तो जरतर सभी देश underdeveloped developing countries थे लेकिन अब क्या था अब यह जो members थे इन में से काफी सारे members developed बन चुके थे और इसलिए क्या हो रहा था जी 77 के अंदर कुछ members ऐसे थे जो कि faster pace पे काफी develop हो रहे थे as compared to the other members of the G77 तो इसको लेकर unity में थोड़ी कमजोरी आई G77 के अंदर और इससे वड़ी बात जो cold war था वही खतम हो गया क्योंकि cold war के time पे इसको बनाया गया था तो तब इसका relevance बहुत जादा था जो country थी अब cold war ही खतम हो गया क्या सच में अब जी 77 का relevance बचा है या नहीं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं जी 77 का relevance आज भी काफी important है क्योंकि जितने भी third world nations है एश और अफरिका के उसमें से आज भी बहुत सारे nations ऐसे हैं जो LDC में आते हैं लीस्ट developed countries में count होते हैं और specially जब से globalization का era शुरू हुआ है तब से बहुत सारी complex problems हैं जो इन third world nations के इंतर निकल कर आई है तो जी 77 का जो ग्रूप है उसकी relevance आज भी बहुत important है जो कि एक platform provide करती है सभी देशों को जो developing और under developing countries हैं सभी को कि वो अलग-अलग issues के उसके उपर discussion क कर सकते हैं जैसे कि the role played by the oil in the world economy, the growing disparities between the haves and have nots मतलब economic inequality की भी बात होती है इसके अंदर और इसके लाबा international terrorism और drugs trafficking ऐसी बहुत सारी समस्य है developing countries के अंदर जिन सब को solve करने के लिए आज भी G77 काफी important group का role play करता है तो यह पूरा short note था G77 का I hope आपको वीडियो काफी informative लगी हो तो अब इसको उजाद सादा शेयर कर सकते हैं अपने classmates के साथ और चैनल को subscribe कर सकते हैं thank you so much for watching